जय श्री राम। दोस्तों, बहुत से घरों में शराब की वजह से बहुत सारे कलेश पैदा होते हैं। बसा बसाया घर बर्बाद हो जाता है, लड़ाई झगड़े होते हैं और इनके साथ ही धन, शोहरत और शांति सब कुछ चली जाती है। बहुत से हमारे दर्शक हैं जिन्होंने कमेंट में पूछा था कि दीदी कोई नशा मुक्ति का ऐसा सरल उपाय बताएं जिसे हर कोई कर सके, क्योंकि पिछली बार जो मैंने उपाय बताया था उसे घर के केवल पुरुष व्यक्ति ही कर सकते थे, हमारी माताएं बहनें नहीं कर पा रही थी। तो आज का ये उपाय उन्हीं के लिए है। इस उपाय को घर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है, भाई बहन, माता पिता, पत्नी, कोई भी इस उपाय को कर सकता है। बहुत ही जनसाधारण उपाय आप सभी के लिए लाई हूँ और अगर आपको ये उपाय बहुत ही ज़्यादा सिद्ध लगे तो इसे सभी के साथ शेयर कीजिएगा ताकि हर किसी के जीवन से आप कष्टों को दूर करने में सहयोगी बन सकते हैं। तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। तुलसी के पत्तों को आपको लेना है। इस उपाय को करने के लिए वैसे तो तुलसी इतनी पवित्र और लाभकारी पौधा है कि इसका प्रयोग हमें बहुत सारे प्रयोगों के बारे में हम खुद ही जानते हैं। अलग-अलग बीमारियों में तुलसी के पौधे का अलग-अलग प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार नशा छुड़ाने के लिए भी तुलसी के पत्तों को बहुत ही ज़्यादा असरदार माना गया है। लेकिन ये किस तरह से देना है, क्या इसकी विधि होगी, उसी को जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और गौर से एक-एक चीज़ को सुनते हुए चलिए। आप जान के हैरान हो जाएंगे कि पुराने से पुराने नशे को छुड़ाने में तुलसी का एक पत्ता बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो नशे की वजह से न केवल अपना नुकसान कर बैठते हैं बल्कि अपने पूरे परिवार का जीवन जो है वो अंधकार में झोंक देते हैं। आर्थिक परेशानियों के साथ-साथ उन्हें सामाजिक परेशानियां भी झेलनी पड़ती है। बहुत छोटा सा उपाय है ये, दो तुलसी के पत्तों का उपाय है। आपकी हर प्रकार के नशे को छुड़ाने में ये बहुत ही असरदार है। तो सबसे पहले ये जान लें कि ये प्रक्रिया आपको किस दिन करनी होगी। तो आपको इसे एकादशी के दिन से शुरू करना है। बहुत ही ध्यान से गौर करके सुनिए। एकादशी से आप इसे शुरू करेंगे। एकादशी से करते हुए लगातार ग्यारह दिन तक इसे रोज करना होगा आपको। और इस प्रक्रिया को घर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, माता पिता, भाई बहन, पत्नी, किसी के भी द्वारा इस प्रक्रिया को, प्रयोग को आप कर सकते हैं। आपको क्या करना है, दो तुलसी के पत्ते लेने हैं और थोड़ा सा आटा गूंथ लेना है। ठीक है, थोड़ा सा आटा ले लें आप, साफ आटा लें, उसे गूंथ लें और आटा गूंथने के बाद आप उसका एक गोला बना लें और उसमें ये जो दो तुलसी के पत्ते थे उन्हें आपको डाल देना है। और उसके बाद किसी भी पात्र में, तांबे के पात्र में आप जल भर लें और जल भरने के बाद उस आटे को भी, जो आटे का गोला है जिसमें आपने तुलसी जी रखी है, उसे एक प्लेट में, तांबे के लोटे में साफ जल और उस आटे के गोले को आपको रख देना है और वहाँ पर बैठ जाना है। साफ स्वच्छ जगह पर एक आसन लगा लें और वहाँ पर आपको 7 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। हर बार हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद आपको अपने मन में ये दोहराना है कि जिस व्यक्ति का नशा आप छुड़ाना चाहते हैं उस व्यक्ति का नाम लेना है आपको और आपको मन में ये प्रार्थना करनी है किसी भी हालत में हे भगवान हनुमान जी महाराज, आप इसकी नशा मुक्ति करवा दें, इस विपत्ति के समय से हमारे इस परिवार को बाहर निकालें, नशे से मुक्त करवा दें। उस व्यक्ति का नाम लेते हुए करना है। हर बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और हर बार आप प्रार्थना करें। इस तरह से 7 बार आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, कुछ चीज़ समझ में ना आए तो आप कमेंट में भी पूछ सकते हैं। वैसे मैं हर चीज़ को क्लियर करते हुए चल रही हूँ। 7 बार हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद आपको क्या करना है, ध्यान से सुने। आपने आटे के अंदर जो तुलसी के जो पत्ते डाले थे उन्हें आपको वापस से निकाल लेना है और उस तांबे के बर्तन में जिसमें आपने जल भरा था उसमें आपको उन दोनों तुलसी के पत्तों को डाल देना है और कुछ देर वहीं पर ध्यान लगाना होगा। और उसके बाद जब ध्यान लगा लें, प्रार्थना कर लें अच्छे से हनुमान जी से, उसके बाद आपको उस जल से वापस उन तुलसी के पत्तों को निकाल करके आटे के अंदर फिर से डाल देना है, ठीक है, ताकि उस इंसान को पता ना लग सके कि आप क्या करने वाले हैं। तो फिर आपको उस जल को किसी भी तरह उस नशे वाले व्यक्ति को पिला देना होगा और वो जो आटे का जो लोआ था, गोला था, उसे आपको गाय को खिला देना है, ठीक है। बहुत ही आसान चीज़ें हैं, इसे घर का कोई भी व्यक्ति आसानी से कर सकता है। आपको सिर्फ आटे के अंदर पहले तुलसी के 2 पत्तों को डालना है, तांबे के लोटे में जल भरना है, 7 बार आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है और उसके बाद तुलसी के पत्तों को उस जल में डाल दें जिससे कि वो जल और भी ज़्यादा शक्तिशाली बन सके। और उसके बाद तुलसी के पत्तों को वापस आटे में डालना है और आटे के गोले को आप गाय को खिलाएंगे और उस जल को आप उस नशे वाले व्यक्ति को पिला देंगे। किसी भी तरह से आपको उसे पिला देना है। बस 11 दिन तक आप इस उपाय को कीजिएगा, आपकी जो भी परेशानी है वो ख़त्म हो जाएगी। नशे से जुड़ी हुई हर तरह के नशे के लिए ये काम करेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ शराब के लिए, बल्कि हर तरह के नशे से आपके व्यक्ति को पूरी तरह से मुक्त कर देगा। बहुत ही आसान सा उपाय है ये, उन्हीं के लिए है क्योंकि पिछली बार वाला उपाय भी बहुत ही ज़्यादा सिद्ध उपाय था, लेकिन उसे केवल घर के पुरुष ही कर सकते थे। अगर आपको वो उपाय भी देखना है तो आप मेरे चैनल के वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा उपाय था, लेकिन वो सब नहीं कर सकते थे, इसी वजह से मैंने ये उपाय बताया है। तो इसे हर कोई कर सकता है।
अगर आपको ये उपाय पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पास वाला बेल आइकन जरूर दबाएं दोस्तों, ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मैं रोज़ सुबह छः बजे वीडियो अपलोड करती हूँ। अगर आपकी कोई भी परेशानी है तो कमेंट में पूछिए, मैं आपके नाम के साथ वीडियो बनाऊंगी जिसे आप देख सकते हैं। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय हनुमान।